मैं आपके लिए आज एक ऐसी योजना के बारे में जानकारी देने आ रहा हूं जिसके लिए कई
अब आपको ग्रेजुएट युवाओं को दस हजार रुपए, आठ हजार और छह हजार रुपए, युवाओं को जो बारहवीं पास है उनको बारहवीं पास युवाओं को छह हजार रुपए प्रतिमाह मिलेंगे। डिप्लोमा करने वाले युवाओं को आठ हजार रुपए प्रतिमाह मिलेंगे। ग्रेजुएट युवाओं को दस हजार रुपए प्रतिमाह मिलेंगे। ये जानकारी लगातार एमपी, राजस्थान और यूपी के छात्रों को भी दी जा रही है कि जितनी जल्दी हो सके ये योजना मध्य प्रदेश में लागू की जाए। अगर आप चाहते हैं कि योजना मध्य प्रदेश में लागू की जाए तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत आपके काम का ये वीडियो है।
दिनों से लगातार कुछ लोग बयानबाजी कर रहे थे कि ये पॉसिबल ही नहीं है कि योजना लागू हो जाए, जिसका नाम है ladla bhai yojna। Ladla bhai yojna धीरे धीरे पूरे भारत में लागू की जाएगी, क्योंकि हमारे मामा बन गए हैं कृषि मंत्री और पंचायत के पंचायत मंत्री भी बने हुए हैं, ग्राम पंचायत मंत्री बने हुए हैं। तो ग्राम मंत्री बनने की वजह से गांव के लोगों तक लाभ पहुंचाने की जिम्मेदारी अब हमारे मामा की है। लेकिन हमारे यहां पर मुख्यमंत्री cm mohan yadav हैं। लेकिन सरकार जो है हमारी भाजपा की, अगर देखेंगे तो यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में तो फुल फ्लेज में है, लेकिन शिंदे की तरफ से अगर बात करें तो आपको पता होगा कि महाराष्ट्र में शिंदे ग्रुप, जो कि बीजेपी समर्थक हैं, उनकी शिवसेना भले है उनकी, लेकिन समर्थक बीजेपी के हैं, उन्होंने एक नई योजना का घोषणा की है। सब पर बात करेंगे ladla bhai yojna की। ladla bhai yojna अब महाराष्ट्र में ट्वेल्थ पास करने वाले युवाओं को, देखिए ladla bhai yojna, तो सबसे पहले हम बता दें आपको कि ladla bhai yojna के लिए मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी मांग उठने लगी है, क्योंकि ये योजना चुनाव के पहले महाराष्ट्र में घोषित की गई थी, जिसको लेकर लाडली बहनाओं की जगह पर लाडला भाई यानी कि बेरोजगार युवा सड़कों पर उतर आए थे। उन्होंने मांग की थी कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी इसे लागू की जाए, क्योंकि यहां पर भी बीजेपी की सरकार है। जब महाराष्ट्र में पैसे मिल सकते हैं, आप सुन रहे हैं ना, जब महाराष्ट्र में पैसे मिल सकते हैं तो हमारे यहां क्यों नहीं। अच्छा, वहां किसको पैसे मिल रहे हैं ये देखिएगा। यहां पर हम बात करें ट्वेल्थ पास करने वाले युवाओं को छह हजार रुपए हर महीने मिलेंगे, मतलब बारहवीं पास करो छह हजार रुपए मिलेंगे, लो बारहवीं पास करो छह हजार रुपए मिलेंगे। डिप्लोमा करने वालों को आठ हजार रुपए मिलेंगे, डिप्लोमा कर लो बेरोजगार हो आठ हजार रुपए मिलेंगे, ठीक है, हर महीने मिलेंगे। और ग्रेजुएट युवाओं को दस हजार रुपए महीने मिलेंगे। युवा एक साल तक अप्रेंटिसशिप करेंगे, यानी कि कुल मिला के इनको कुछ ना कुछ सिखाया जाएगा और उसको पैसे भी दिए जाएंगे। ये ladla bhai yojna का जो लाभ है ये बारहवीं पास के बाद, डिप्लोमा के बाद और डिप्लोमा के बाद डिग्री के बाद, यानी कि तीन चरणों में दिया जा रहा है। बारहवीं वालों को छह हजार रुपए, डिप्लोमा वालों को आठ हजार रुपए, ग्रेजुएट वालों को दस हजार रुपए। तो आप लोग चाहते हैं कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी ये लागू हो, तो इसके लिए एक यूनियन बन रहा है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए उस यूनियन की जानकारी दे दी जाएगी। आपको एकत्रित होकर सरकार तक पहुंचना है। जिस प्रकार वहां के बच्चों को, महाराष्ट्र के बच्चों को पैसा मिल रहा है, राजस्थान, महाराष्ट्र, सॉरी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी ये मिलना चाहिए। याद रहिएगा कि यहां पर ladla bhai yojna के लिए जरूरी कौन-कौन से दस्तावेज हैं या क्या एलिजिबिलिटी है। तो आयु 18 से 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए, 18 से 35 साल, उससे ऊपर नहीं मिलेगा। न्यूनतम शिक्षा मानदंड 12वीं, आईटीआई, डिप्लोमा, स्नातक, स्नातकोत्तर इनको मिलेगा। महाराष्ट्र का निवासी होना चाहिए। यहीं पर मध्य प्रदेश का, छत्तीसगढ़ का और राजस्थान का बच्चा ये मांग कर रहा है। अगर आप लोग चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा कि ladla bhai yojna का पैसा मध्य प्रदेश को या फिर जहां के भी आप हो, जिस स्टेट के हो। देखिए, आप हमारे जो न्यूज सुनेंगे, इस न्यूज में हम आपको सारी जानकारी देते हैं सरकारी योजनाओं की, ताकि आप तक वो लाभ पहुंच सके। कई लोगों को पता ही नहीं चलता कि क्या लाभ मिल रहा है। महाराष्ट्र में कार्यरत होना चाहिए, नियोक्ता के रूप में कौशल, रोजगार, उद्यमिता, नवाचार वेब पोर्टल पंजीकृत होना चाहिए, ईपीएफ, जीएसटी, डीपीआई, ईएसआईसी और उद्योग के आधार पर पंजीकृत होना चाहिए और वो पात्र होगा। निगमन का प्रमाण पत्र उसके बाद होना चाहिए। ये सब चीजें आप अपने सरकारी दफ्तर में जाके पता भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा काम है जागरूक करना। तो ladla bhai yojna के लिए आप लोग तैयार रहें और मध्य प्रदेश में भी बहुत जल्द ये लागू होनी चाहिए। इसके लिए हम एक यूनियन बनवा रहे हैं, उस यूनियन के तहत हम पहुंचेंगे मुख्यमंत्री जी के पास कि मध्य प्रदेश के छात्र छात्राओं ने भी पढ़ाई करी है, उनने भी पढ़ाई करके रोजगार नहीं मिल रहा है तो उनको भी मिलना चाहिए। आप लोग सहमत है कि नहीं? लाइक शेयर करते जाइएगा। यार मध्य प्रदेश में पटवारियों की फजीहत हो रही है। पटवारी आप देखोगे तो मध्य प्रदेश में भूमि विवाद सुलझाने के लिए एक विशेष अभियान चलाया जा रहा है। 18 जुलाई से किसानों के राजस्व संबंधित सभी लंबित प्रकरण को आ, लंबित कर जो प्रकरण हैं उनको जल्द जल्द सुलझाने के लिए एमपी में संविदा पर रखे जाएंगे पटवारी, राजस्व निरीक्षक। 18 जुलाई से चलेगा राजस्व अभियान। सुनते हैं पहले मोहन यादव का 30 सेकंड का वीडियो। मोहन यादव ने 30 सेकंड में कुछ बताया है, उसके बाद हम इसकी जानकारी देंगे।
18 तारीख से 45 दिन तक सभी किसानों को लेकर के किसी का नामांकन, बंटवारा, पटवारी संबंधित राजस्व न्यायालय के कोई भी प्रकरण लंबित होंगे, सारे के सारे अभियान लगा करके पूरी तौर पे जिला प्रशासन लगेगा, सबके अंदर मदद करने का काम हमारी सरकार द्वारा किया जा रहा है। हर एक किसान के जीवन में सरकार के माध्यम से सुविधा दिलाना ये हमने निर्णय किया है। पिछली बार अभियान चला, 30 लाख से ज्यादा प्रकरणों का निराकरण किया गया था। अभी भी हमारे इसमें से किसी को किसान सम्मान निधि नहीं मिलती है, ऐसे लोगों के लिए भी सरकार ने निर्णय किया, उनके सर्वे करा करके प्रत्येक व्यक्ति जो किसान सम्मान निधि से वंचित है, सबको सम्मान निधि दिलाने का काम।
तो मुख्यमंत्री ने तो कह दिया है कि जितने भी प्रदेश में लंबित राजस्व के मामले, जैसे कि बटांकन, सीमांकन, नामांतरण, ठीक है, निराकरण के लिए पटवारी और राजस्व निरीक्षकों को संविदा पर रखा जाएगा। 18 जुलाई से, यानी कि कल से राजस्व विभाग महाअभियान शुरू होगा, यानी आज भी हो सकता है, आज से ही मान लो, आज से ही ड्रोन सर्वे किया जाएगा और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के लिए छूटे पात्र किसानों के नाम भी शामिल कराए जाएंगे। यानी कि किसान सम्मान निधि के किसानों के लिए भी बेनिफिट है, फायदा मिलने वाला है। ड्रोन से होगा सर्वे, वहां मैसेज लिख दे वहां पे क्लास चालू होने वाली। ड्रोन से सर्वे होगा। 18 जुलाई से फिर राजस्व अभियान प्रारंभ किया जाएगा। नामांतरण, बंटवारा, सीमांकन, लंबित मामलों को निराकरण किया जाएगा। साथ ही प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के जो पात्र किसान छूट गए हैं उनका नाम जोड़ा जाएगा। सेवानिवृत्त पटवारी और राजस्व निरीक्षकों को अवसर दिया जाएगा। अच्छा, इनमें किनको फायदा मिलेगा? सेवानिवृत्त अधिकारी और राजस्व के जो मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कलेक्टर को निर्देश दिए हैं कि संविदा सेवानिवृत्ति पटवारी और राजस्व निरीक्षकों को रख लें ताकि उनके अनुभव के माध्यम से जिस उद्देश्य से अभियान चलाया जा रहा है वो पूरा किया जा सके। ये लोग कुछ दिनों के लिए रखे जाएंगे ताकि उनको पता है पहले से कि भैया उनको अनुभव है कि कैसे किया जाता है, इसलिए काम हो जाएगा। ठीक है। अब साथ ही साथ कई जिलों में भू अभिलेख व नक्शे अपडेट नहीं है, उनको भी ठीक करने के लिए इनको रखा जाएगा। तो आपको ये पहल कैसी लगी आप ये बताइएगा। अच्छा, इंडिया पोस्ट में एक भर्ती भी आई है, ठीक है, पद ग्रामीण डाक सेवक की है, चवालीस हजार पोस्ट है, तो इनके लिए लास्ट डेट 5 अगस्त है। 15 जुलाई से आवेदन शुरू हो चुका है, फीस 100 रुपए है। इसकी जानकारी हम आपको कल देंगे। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग पोस्ट ऑफिस में जॉब करना चाहते हैं, ग्रामीण डाक सेवक यानी कि गांव के डाक सेवक की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप जुड़ जाइएगा हमारे साथ। और हाँ, महिला पर्यवेक्षक सीटेट की किताबें उपलब्ध हैं, ठीक है, आप बुक्स भी ले सकते हैं। ये बुक हो गई, साथ में हमारी ये वर्ग 3 की किताब उपलब्ध है, 6 सब्जेक्ट इसके अंदर है, ये भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। आप लोग सबसे पहला काम कीजिए, दीप्ति सिंह अकैडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, प्ले स्टोर पर जाइए, ऐप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको हमारे कुछ अन्य चैनल भी हैं, इनको आप ज्वाइन कर लीजिएगा और अपने घर बैठे सबसे बेहतरीन टीम से, देखिए मैं कैसा पढ़ाता हूं, मेरी टीम कैसा पढ़ाती है, अगर आपको देखना हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को थोड़ा खंगालिएगा, आपके काम की जो सब्जेक्ट हो उनको पढ़िएगा। हमारी टीम, मैं कोशिश करता हूं कि हमारी टीम ऐसे टीचर, हमारी टीम में ऐसे टीचर रहें जो अनुभवी हों, बच्चों को अच्छे से समझा सकें। हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, या फिर आपके कोई अन्य जीके जीएस हो, एमपीपीएससी, पुलिस, पटवारी, सबकी तैयारी हमारे यहाँ होती है। महिला पर्यवेक्षक में विज्ञान, पोषण स्वास्थ्य, रीजनिंग, मैथ, सबकी टीचर हमारे पास उपलब्ध हैं। आप लोग एक ही बार देखिए जरूर। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ रहे। प्लीज वीडियो को शेयर कीजिएगा। और देखते हैं लाडला, अच्छा ladli behna yojana का केवाईसी करवाना 20 तारीख तक। जिनने लाडली बहना का केवाईसी नहीं करवाया है वो लोग अभी के अभी आधार कार्ड, समग्र आईडी, मोबाइल नंबर, आधार कार्ड, समग्र आईडी, मोबाइल नंबर और Aadhaar card, mobile number, OTP के साथ लेकर पहुंच जाएं। लाडली बहनाओं से एक रिक्वेस्ट है, जल्दी जल्दी 20 तारीख को, नहीं तो अगली बार जो 1500 रुपए या 1250 रुपए जो भी आएंगे वो नहीं मिलेंगे।